Hello friend, welcome back to CivilGyan. आप सभी का सिविल ज्ञान में स्वागत है। आज हम आपके साथ कुछ ऐसी बातें साझा करना चाह रहे हैं कि जिससे आप अपने प्रिपरेशन को और अधिक बूस्ट कर सकें और अपने प्रिपरेशन में चार चाँद लगा सकें। जैसे कि होता क्या है कि अगर हम प्रेजेंट टाइम में बात करें तो मैक्सिमम जो लोग अगर कोचिंग में इंक्लूड हैं, मतलब कोचिंग में लगे हुए हैं, तो वो लोग अपने वहाँ से पढ़ाई करते हैं। लेकिन अगर ऑन एन एवरेज देखा जाए तो मैक्सिमम बच्चे यूट्यूब से या किसी ऑनलाइन सोर्सेज से ही प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो ऑनलाइन प्रिपरेशन में एक सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या होता है कि हम लोग क्या करते हैं कि अगर एक प्लानिंग के हिसाब से काम करते हैं, मतलब जैसे कि हम पूरा दिन का plan बना लेते हैं कि आज सुबह हमको ये पढ़ना है और सुबह से लेकर शाम तक ये पढ़ना है, फिर हमको रिवाइज ये करना है और वगैरह वगैरह। अगर हमारी एक प्लानिंग होती है तो एक अच्छी इफ़ेक्टिवली हमको वहाँ से इफ़ेक्टिव मतलब वहाँ से निकल के आता है कि हमारी प्रिपरेशन इस तरीके से हो रही है। लेकिन होता क्या है कि हम कुछ plan नहीं करते हैं। सुबह हमने क्लासेस स्टार्ट की और पूरा पूरा दिन हम यूट्यूब पे ही लगे पड़े रहते हैं। यूट्यूब एक ऐसा दलदल है, यहाँ कंटेंट तो है लेकिन हमको क्या पढ़ना ये ज़रूरी है। जैसे कि सपोज़ अगर आपने किसी भी पर्सन को स्टार्ट किया और पता लगा यूट्यूब पे दस यूट्यूब चैनल हैं, आप वहाँ पे पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, तो सुबह से लेकर के शाम तक आप पढ़ते पढ़ते थक भी जाएँगे और आप जब शाम को देखेंगे कि आपने कितना इफ़ेक्टिवली पढ़ा तो आपके पास कुछ निकला भी नहीं। तो आप खुद अपने आप को एक शर्मिंदगी महसूस करेंगे, यार हम आखिर कर क्या रहे हैं और हमारा उद्देश्य क्या है। हम पढ़ाई तो करते हैं लेकिन अपने आप मतलब आपको लगेगा हम पढ़ तो रहे हैं लेकिन वहाँ से कुछ रिजल्ट नहीं निकल के आएगा। तो मैं इस बात पे आपसे बात कर रहा हूँ कि जो है जो है कि आप जो है कुछ इस तरीके से जो है अपनी पढ़ाई को करें ताकि मतलब कभी अपने आप को शर्मिंदगी महसूस ना हो। तो उसके लिए आपको क्या करना है कि अपने आप को डेली plan बना लेना है। जैसे मेरे पास इस यूट्यूब चैनल पे आप जितने भी क्राउड जो भी लोग मुझे देखेंगे वो most of the student JEE की होंगे। तो जेई का एग्ज़ाम नवंबर में लग चुका है एसएससी का। तो आप अपने आप को अभी सीमित कर लीजिए कि हमको किस यूट्यूब चैनल पे पढ़ना है और कितना टाइम पढ़ना है, किस सब्जेक्ट को पढ़ना है और कहाँ से हमको क्या पढ़ना है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि आप वहाँ से ना पढ़ो, यहाँ से ना पढ़ो, यहाँ से पढ़ो। मैं किसी भी चैनल को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ, बस ये बताना चाह रहा हूँ कि आप जो है अपने आप को सीमित रखें कि हमको बस यहीं से पढ़ना है। अगर आपने अभी तक अपने आप को अभी तक लिमिट नहीं लगाया है कि मुझे यहाँ से पढ़ना है, तो आप अपने आप को और लिमिट लगा लीजिए कि मुझको फला चैनल से पढ़ना है और कितना देर पढ़ना है और किस सब्जेक्ट को पढ़ना है। हो सकता है कि आपको स्टील किसी और समझ में आ रहा हो, आरसीसी कहीं और समझ में आ रहा हो, रीजनिंग किसी और की समझ में आती हो, मैथमेटिक्स किसी और की समझ में आती हो, ये तो बात हो सकती है। बट आपको ये ध्यान रखना है कि हमें पूरा मैक्सिमम टाइम यूट्यूब पर नहीं देना है, क्योंकि यूट्यूब पर एक ऐसा दलदल हो चुका है कि यहाँ पे आप पूरा दिन देते ही रहते हैं और आपको रिजल्ट कुछ नहीं हाथ लगता है। तो आप पूरे दिन का plan बनाइए और plan बनाने के साथ साथ अपने आप को डिसाइड करिए कि हमको ये सब्जेक्ट को पढ़ना है और यहाँ से पढ़ना है, और ख़ुद को भी टाइम दीजिए। ऐसा नहीं है कि आप किसी टीचर से पढ़ रहे हो कोई टीचर सिलेक्शन करा देगा, किसी कोचिंग से पढ़ रहे हो सिलेक्शन करा देगा। आप अपने दिमाग को खुद यूज करिए कि अपने आप को खुद सोचिए, मतलब अपने दिन भर में ट्वेंटी फोर आवर्स में कम से कम तीन से चार आवर्स अपने आप को दीजिए कि हम जिस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं क्या हम उस डायरेक्शन में हैं, हमारा गोल क्या है। इससे क्या होता है कि जो आप कभी लोग डिमोटिवेट हो जाते हो कि पढ़ाई नहीं हो पा रही है, क्या करें क्या ना करें। और मेरे पास भी कॉल्स वगैरह आते हैं कि adnan भाई ये बताइए कैसे क्या करें। तो मतलब मैं आप सबसे यही गुजारिश करूँगा कि अपने आप को टाइम दोगे तो आपको किसी दूसरे की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आप अपने आप खुद को टाइम दो, तीन से चार घंटे अपने आप को सोचने में दो कि हमारा उद्देश्य क्या है, हम किस मकसद से घर बार छोड़ कर आए हैं और हम माँ बाप के सपनों को पूरा करने के लिए यहाँ जो आए हैं क्या हम उसके प्रति लगे हुए हैं कि नहीं लगे हुए हैं, और हमारा सबसे बड़ा गोल क्या है, हम उसके प्रति। कहने का मतलब क्या है, अगर, अगर आपको बता दिया जाए कि फला डिस्टेंस से आपको पहुंचना है, डायरेक्शन आपकी वही हो, अगर आपकी दिशा वही है, भले ही आप चल ना सकें, मतलब आप धीरे धीरे चलें, रगड़ के चलें, कैसे भी चलें, अगर आप चलते रहेंगे तो एक न एक दिन आप पहुंच जाएंगे। लेकिन अगर आपकी डायरेक्शन ही गलत है, जैसे अगर आपको जाना है उत्तर साइड में, सपोज आपको जाना है पंजाब, तो आप जा रहे हैं तमिलनाडु के साइड में, तो कभी भी आप अपने डेस्टिनेशन में पहुँच ही नहीं पाएंगे, पूरी दुनिया के चक्कर लगा लीजिए। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आप अपने गोल को सेट करना है, गोल को सेट करने के बाद उस गोल को सेट करने सेट करने के बाद उसके दिशा में कौन-कौन सी किस किस मतलब कौन कौन सी मतलब ऐसी समस्याएं आएंगी। भाई देखो, अगर कोई आप गोल सेट करोगे तो उसमें समस्याएं आएंगी, तो उन समस्याओं को हल करना, ना कि उन समस्याओं को छोड़कर भागना है। छोड़कर भागना नहीं है, उसको हमें हल करना है और उसके प्रति हमें काम करना है। तो देखिए ना, एक ना एक दिन आप खुद ब खुद अपने गोल तक, अपने मकसद तक पहुँच जाएंगे। तो ये बातें मैं उन लोगों के लिए बता रहा हूँ कि जो मेरे भाई ऑनलाइन प्रिपरेशन कर रहे हैं और यूट्यूब के साथ प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन्होंने कोई कहीं से पेड कोर्स नहीं ले रखा है, ना कहीं से कोई अपनी कोचिंग ज्वाइन कर रखी है। मतलब हो सकता है एक साल कोचिंग कर ली हो, दो साल के रिपीटर हो या तीन साल के रिपीटर हो, तो उन सभी को यह चीज़ दिमाग में रखना है कि अपने मैक्सिमम टाइम को यूट्यूब पे ही नहीं देना है। हमको किससे पढ़ना है, क्या पढ़ना है और कितना पढ़ना है, ये बहुत ज़रूरी आपके समय पे हो गया है। और आप सभी लोग, ये आपका वीक चल ही रहा है, इसमें अच्छे से रिवीजन करते रहिए और संडे को आप लोग मॉक ज़रूर लगाइए ताकि उससे मालूम पड़े कि हमारे किस कंटेंट किस में कमी है। बाकी अगर कोई आपको समस्या आती है, आप हमको इस कमेंट कमेंट बॉक्स के ज़रिए कमेंट कर सकते हैं। और जैसे जैसे मुझे लगेगा कि हाँ किस दिशा में मतलब कहाँ पे क्या समस्या आती है, मैं उसी से रिलेटेड आप सबके बीच वीडियो लेकर आता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, जय हिंद, bye bye, take care, love you.